नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म Root पर। मैं हूं दिनेश साहू और हमारी इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम नेक्स्ट लेक्चर डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता ही होगा, भारत का जो भौगोलिक विभाजन है या फिर भौतिक विभाजन है या फिर जो फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया है, इस टॉपिक को हम स्टडी कर रहे थे और इसके अंतर्गत हमने अभी तक कौन कौन से टॉपिक पढ़ लिए हैं। तो पहले हमने पढ़ा था हिमालय को, ठीक है। हिमालय के अंतर्गत हमने पूरा उत्तर से उत्तर पूर्व की पर्वत श्रृंखलाओं को हमने डिस्कस किया था, जिसमें हमने trans Himalaya, greater Himalaya, middle Himalaya, Shivalik, eastern hills, regional division of Himalaya, ये सभी डिस्कस किया था। सेकंड फिजिकल डिवीजन में हमने नदर्न प्लेन, उत्तर का विशाल मैदान पढ़ा था, जिसे हम गंगा ब्रह्मपुत्र सिंधु का मैदान भी बोलते हैं। तीसरे फिजिकल डिवीजन में पेनिनसुलर प्लेट्यू या फिर प्रायद्वीपीय पठार को डिस्कस किया था। उसमें भारत के मुख्यतः जितने भी पर्वत हैं, माउंटेन्स हैं, इसके अलावा जितने भी महत्वपूर्ण प्लेट्यूज हैं, पठार हैं, उन सभी को हमने डिस्कस किया था। Fourth physical division last class में हमने कोस्टल प्लेन के बारे में डिस्कस किया था या फिर तटीय मैदानों के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। तो ये फिजिकल डिवीजन को हमने टोटल छह पार्ट में डिस्कस किया था। आज हम पांचवा फिजिकल डिवीजन डिस्कस करेंगे, द्वीप और द्वीप समूह। द्वीप व द्वीप समूह। आप जानते ही होंगे हमारा जो भारत है, ठीक है, यहाँ पर एक प्रायद्वीपीय भारत का मैं ये मैप बना देता हूँ, ठीक है। तो प्रायद्वीपीय भारत में यहाँ देखेंगे आप अरब सागर में तो आपको कुछ द्वीप दिखाई देंगे जिसको हम बोलते हैं लक्षद्वीप, और यहाँ पर भी यदि आप देखेंगे तो कुछ द्वीप दिखाई देंगे जिसको हम बोलते हैं बंगाल, बंगाल की खाड़ी में स्थित अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। तो भारत में मुख्यतः ये दो द्वीप समूह हमें देखने को मिलते हैं, बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो कि भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, और अरब सागर में लक्षद्वीप समूह। लेकिन जो ये आपको कोस्ट लाइन दिखाई दे रही है ये, ठीक है, अब जल्दी से कमेंट बता दो इस कोस्ट लाइन की लंबाई कितनी है, ठीक है। तो इस कोस्ट लाइन के पास में कुछ छोटे छोटे द्वीप भी हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं, ठीक है, यहाँ पर इस प्रकार से। तो इन द्वीपों को हम बोलते हैं अपतटीय द्वीप। क्या बोलते हैं? अपतटीय द्वीप इनको हम बोलते हैं। तो इन्हीं अपतटीय द्वीपों को आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने सुना होगा यहाँ पर श्रीहरिकोटा द्वीप है, ठीक है, यहाँ पर व्हीलर द्वीप है, यहाँ पर जिसमें मुंबई स्थित है सालसेट द्वीप है, ठीक है, वेलिंगटन द्वीप है। तो इन सभी महत्वपूर्ण आइलैंड्स को हम डिस्कस करेंगे और इनको हम क्या बोलते हैं? अपतटीय द्वीप बोलते हैं। आपने यदि हमारी सीरीज को फॉलो नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, सारे लेक्चर आपको बिल्कुल सीरीज से यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा आपको मैं अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से आप हमारी Root एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज मिल जाते हैं, तो इनको आप अवेल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लाइव और रिकॉर्डेड दोनों तरीके से कोर्सेज मिल जाते हैं। जीएस पढ़ना चाहते हैं तो जीएस का फाउंडेशन कोर्स मिल जाएगा, आरंभ नाम से है। इंडिविजुअल अलग अलग सब्जेक्ट भी आप यहाँ पर अवेल कर सकते हैं, जैसे कि economy, polity, history, science, reasoning, ठीक है, सभी कोर्सेज आप यहाँ पर अवेल कर सकते हैं।
मुझसे डिटेल में ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, इंडियन ज्योग्राफी हो या फिर वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, तो आपको मेरे यहाँ पर ज्योग्राफी के भी मल्टीपल कोर्सेज मिल जाते हैं, लाइव और रिकॉर्डेड, तो यहाँ पर आप मुझसे ज्योग्राफी भी पढ़ सकते हैं। एक बार आप हमारी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके विजिट जरूर कर लीजिए। चलिए तो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चूंकि हम द्वीपों को पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए आखिर द्वीप होता क्या है, आइलैंड होता क्या है। तो सिंपल सी डेफिनेशन है, आपको पता ही होगी, ठीक है। ये कोई ओशियन है, कोई सागर है, कुछ भी हो सकता है, है ना। कोई झील हो सकती है, इसके अलावा कोई नदी हो सकती है, कोई महासागर हो सकता है, कोई सागर हो सकता है, ठीक है। तो ये कोई भी जलीय निकाय हो, उसके बीच में यदि कोई लैंड एरिया है छोटा सा जो कि चारों ओर से जल से घिरा हुआ है, चाहे वो झील के बीच में हो, चाहे वो नदी के बीच में हो, चाहे महासागर के बीच में हो, चाहे सागर के बीच में हो, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोल देते हैं द्वीप या फिर क्या बोल देते हैं, आइलैंड बोल देते हैं, ठीक है। तो ये बच्चों वाली डेफिनेशन है, मतलब बच्चों को भी इस बारे में पता ही होता है कि द्वीप किसको बोलते हैं, कोई नई चीज नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कि द्वीप हम किसे बोलते हैं। आगे हम डिस्कस कर लेते हैं। ये इस प्रकार से आप द्वीप देख सकते हैं, कोई द्वीप है जो कि किसी ओशियन या फिर आ, सी के बीच में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा एक से अधिक यदि द्वीप हैं, बहुत सारे द्वीप हैं, तो उनको हम द्वीप समूह बोल देते हैं। जैसे आपको पता होगा जो इंडोनेशिया है यह विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, लगभग तेरह हजार द्वीप आपको वहां पर देखने को मिल जाते हैं। हमारे यहाँ पर सबसे बड़ा द्वीप समूह भारत का अंडमान निकोबार है और पश्चिम में आपको अरब सागर में देखने को मिलता है लक्षद्वीप, ठीक है। तो एक से अधिक द्वीप है तो उनको हम द्वीप समूह भी बोल देते हैं इस प्रकार से। यदि आप भारत में देखेंगे बच्चों तो आपको 1250 से ज्यादा आइलैंड देखने को मिलेंगे, है ना। अंडमान निकोबार में ही साढ़े पांच सौ से अधिक द्वीप हैं, लगभग पांच सौ बहत्तर द्वीप हैं। लक्षद्वीप में लगभग आप देखेंगे तो 36 आइलैंड वहां पर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा बहुत सारे अपतटीय द्वीप हैं। तो ऐसे ओवरऑल देखेंगे तो 1250 से या फिर 1200 से भी अधिक द्वीप आपको हमारे इंडिया में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब देखिए भारत के जो द्वीप हैं इनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। कैसे बांट सकते हैं इसको जरा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। कभी मेंस वगैरह में भी लिखने को आ गए तो आप अच्छे से इसको लिख सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर एक मैंने टेबल बनाई, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिख दिया अरब सागर, ठीक है, अरब सागर, ठीक है, और यहाँ मैंने लिख दिया बंगाल की खाड़ी, ठीक है। ये हमारा इंडिया का मैप है। यहाँ पर देखिए ये जो वाला, ये वाला जो पूरा पार्ट है, है ना, यहाँ पर हमारा देखिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ठीक है। तो ये बंगाल की खाड़ी वाला पार्ट है और ये कौन सा पार्ट है, ये अरब सागर वाला पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर अंडमान निकोबार है और यहाँ पर क्या है, लक्षद्वीप है, ठीक है। अरब सागर की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको लक्षद्वीप, लक्षद्वीप देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार द्वीप समूह देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दो भाग में आप ऐसा बांट सकते हैं, एक तो अरब सागर में स्थित द्वीप और एक तो बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप। अब यहां से भी आप इसको ना दो प्रकार से समझ सकते हैं। यदि आप अपतटीय द्वीपों की बात करें, ठीक है, कुछ हो जाएंगे जो अरब सागर में स्थित अपतटीय द्वीप हैं और कुछ हो जाएंगे जो बंगाल की खाड़ी में स्थित अपतटीय द्वीप हैं, ठीक है। तो यहां पर यदि मैं एक कॉमन चीज लिख दूं अपतटीय, एक मिनट रुकिएगा, यहां पर यदि मैं लिख दूं अपतटीय द्वीप, अपतटीय द्वीप, ठीक है, ये तो अपतटीय द्वीप में भी आप समझ सकते हैं कुछ अरब सागर के हो जाएंगे, कुछ बंगाल की खाड़ी में हो जाएंगे। अपतटीय मतलब ये हमारी तटरेखा है, ठीक है, ये हमारी कोस्ट लाइन है और इसके यहाँ पर छोटे छोटे आपको बहुत सारे द्वीप देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर पुलिकट झील में, यहाँ पुलिकट झील है, यहाँ पर आपको श्रीहरिकोटा देखने को मिल जाएगा। उड़ीसा में यहाँ व्हीलर द्वीप आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ काल्टा गंगा सागर वगैरह देखने को मिल जाएगा। यहाँ वेलिंगटन द्वीप देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे सालसेट द्वीप पर मुंबई स्थित है, एलिफेंटा द्वीप है, ऐसे बहुत सारे द्वीप आपको अपतटीय तटरेखा के पास देखने को मिल जाएंगे। इनको हम बोलते हैं अपतटीय द्वीप, है ना। तो आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें हम इन्हीं अपतटीय आइलैंड्स को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट लेक्चर में हम अंडमान निकोबार को पढ़ेंगे और लक्षद्वीप को डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में, ठीक है। चलिए, तो देखिए सबसे पहले बंगाल की खाड़ी में स्थित जो द्वीप हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह, तो यहाँ पर अपतटीय द्वीप की बात करें, इनको हम बोलते हैं ऑफशोर आइलैंड, है ना, मतलब तटरेखा से जो लगे हुए द्वीप हैं इनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये वाले इस तटरेखा में जो द्वीप हैं यहाँ पश्चिम बंगाल से लेकर के यहाँ तक, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं पहले, है ना। तो सबसे पहला जो द्वीप है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा न्यू मूरे द्वीप। कहाँ पर? यहाँ पर। यहाँ आपको एक द्वीप देखने को मिलता है न्यू मूरे द्वीप। यहाँ पर ये बांग्लादेश है, यहाँ पर ये हमारा पश्चिम बंगाल राज्य है और यहाँ पर ही आपको एक द्वीप देखने को मिलता है जिसको हम बोलते हैं न्यू मूरे द्वीप। अब याद रखिएगा ये जो द्वीप है, ठीक है, वर्तमान में इसका अस्तित्व ही नहीं है, मतलब ये पूर्णतः जल में समाहित हो चुका है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो समुद्र में ये, समुद्र में पूर्णतः ये विलीन हो चुका है, आपको याद रखना है, ठीक है। समुद्र में ये विलीन हो चुका है, इसका अब वर्तमान में अस्तित्व नहीं है। लेकिन याद रखिएगा हमेशा से यह भारत और बांग्लादेश के मध्य में, भारत और बांग्लादेश, बांग्लादेश के मध्य में विवादित रहा है, ठीक है। क्यों रहा है? क्योंकि बांग्लादेश क्लेम करता था कि ये हमारा आइलैंड है, भारत क्लेम करता था कि ये हमारा आइलैंड है। और काफी आजादी के बाद से लगभग 1954 में यदि आप बात करेंगे तो ये समुद्र तल से लगभग 2 से 3 मीटर ऊपर था, 2 से 3 मीटर ऊपर था, ठीक है। लेकिन समय के साथ वर्तमान में ये पूर्णतः डूब चुका है। आप जानते होंगे ग्लोबल वार्मिंग के चलते बहुत सारे ऐसे महत्वपूर्ण आइलैंड्स हैं या फिर महत्वपूर्ण सिटी हैं जो कि तटरेखा पर हैं या फिर महत्वपूर्ण आइलैंड पर स्थित है, तो उन पर खतरा है, है ना। ग्लोबल वार्मिंग मतलब ऐसा समझिए कि ग्लेशियर तेजी से पिघल रहे हैं, पृथ्वी का टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है और जो आइलैंड्स हैं, महत्वपूर्ण आइलैंड कंट्रीज हैं या फिर सिटीज हैं, वो डूब रही हैं, ठीक है। और इसी के चलते न्यू मुरे द्वीप भी डूब चुका है, आपको याद रखना है। तो भारत के अंतर्गत ही ये द्वीप आता था। भारत और बांग्लादेश के मध्य में लंबे समय तक ये विवादित रहा, ठीक है। उन्नीस सौ चौवन में आजादी के बाद लगभग 2 से 3 मीटर ये ऊंचा था, लेकिन वर्तमान में ये समुद्र में विलीन हो चुका है। बस इसकी लोकेशन याद रखना है, वेस्ट बंगाल के पास आपको बंगाल की खाड़ी में देखने को मिलेगा। अगला है काल्टा गंगा सागर द्वीप, ये भी आपको यहां पर ही देखने को मिलेगा, पश्चिम बंगाल के कोस्ट के पास। इसको हम बोलते हैं काल्टा गंगा सागर द्वीप और बंगाल की खाड़ी में देखने को मिलेगा। बस इतना ही आपको याद रखना है और कुछ यहाँ पर याद रखने की आवश्यकता नहीं है। आगे जो आइलैंड है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका नाम है व्हीलर द्वीप, है ना। इसका क्या नाम है? व्हीलर द्वीप, या फिर इसको हम बोलते हैं एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। क्या बोलते हैं? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, ठीक है। वर्तमान में इसका नाम क्या कर दिया गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखिए ये द्वीप थोड़ा सा काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्यों है? पहली बात तो किस राज्य में आता है? तो उड़ीसा राज्य में ये आता है, ठीक है। उड़ीसा राज्य की जो कोस्ट लाइन है वहां पर ये हमें देखने को मिलता है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर महानदी, महानदी और ब्राह्मणी नदी जो है, ठीक है, इनके आपको मुहाने पर ये देखने को मिलेगा, इनके मुहाने पर ये आइलैंड आपको देखने को मिलेगा, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, यहां से भारत के जो डीआरडीओ है, है ना, defence research and development organisation DRDO, ठीक है, भारत आ, सरकार का रक्षा से संबंधित एक महत्वपूर्ण ये विभाग है डीआरडीओ, जिसको हम बोलते हैं defence research and development organisation. तो इसके जो भी मिसाइल की टेस्टिंग होती है, है ना, तो उन मिसाइलों की जो टेस्टिंग होती है इसी आइलैंड से होती है। किससे? Wheeler Island उड़ीसा से। तो याद रखिएगा यहाँ पर डीओ डीआरडीओ का मिसाइल मिसाइल टेस्ट रेंज सेंटर है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया है कि इनमें से किस द्वीप पर डीआरडीओ का मिसाइल टेस्ट रेंज सेंटर स्थित है, तो कहां पर? व्हीलर द्वीप पर ही स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। और चूंकि यहां से मिसाइलों की टेस्टिंग की जाती है, ठीक है, तो इसी के चलते आ, हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति थे और महान वैज्ञानिक थे एपीजे अब्दुल कलाम, जिनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, तो इनके ही सम्मान में इस द्वीप का नाम एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। इतने पॉइंट याद रखिएगा, किस राज्य में है, इसका नया नाम क्या है, किस नदी के मुहाने पर है, और ये डीआरडीओ वाला पॉइंट तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। थोड़ा सा मैप में देख लीजिए पीछे, ये ये उड़ीसा है और यहाँ पर आपको ये Wheeler Island देखने को मिलता है बंगाल की खाड़ी के अंतर्गत, ठीक है। इतने पॉइंट याद रख लीजिएगा, काफी है। चलिए अगला है श्रीहरिकोटा, और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट द्वीप है। ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस कराया था जब मैं आपको कोस्टल प्लेन पढ़ा रहा था। तो यहाँ पर देखिए ये तमिलनाडु सॉरी ये आंध्र प्रदेश राज्य है और ये तमिलनाडु राज्य है, और इसके बीच में ही एक आपको झील देखने को मिलती है जिसको हम बोलते हैं पुलिकट झील, और पुलिकट झील के बीच में ही एक श्रीहरिकोटा द्वीप है, ठीक है। पुलिकट झील के बीच में है, कहां पर है लिख लीजिए, पुलिकट झील में स्थित है, में स्थित है, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा, भारत का एकमात्र, भारत का एकमात्र जो उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है ना, उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र, प्रक्षेपण केंद्र है वो यहां पर ही स्थित है। क्या बोलते हैं इसको? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। क्या बोलते हैं? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ठीक है। भारत का एकमात्र उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र, इसको हम बोलते हैं सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, यहाँ पर ही आपको देखने को मिलता है। कहां पर? श्रीहरिकोटा द्वीप में। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ है? पुलिकट झील में। पुलिकट झील कहाँ है? तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के बीच में आपको ये झील देखने को मिलेगी, मुख्यतः आंध्र प्रदेश वाले रीजन में आपको देखने को मिलती है, आपको याद रखना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। यहाँ से मल्टीपल टाइम्स एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं, याद रखिएगा। भारत से जो भी उपग्रह, जो भी सैटेलाइट लॉन्च की जाती है वो यहाँ से ही की जाती है, क्योंकि भारत का एकमात्र उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है या फिर सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन है, ठीक है। अगला है पम्बन द्वीप, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, पम्बन द्वीप। अब ये कहाँ है? यहाँ पर आपको पता है एक देश है इस प्रकार से श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका है, और श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में यहाँ पर आपको एक द्वीप देखने को मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको ये अगले मैप में ले जाता हूँ, ये देखिए उसी को हमने जूम कर दिया। ये तमिलनाडु वाला रीजन हो गया है ना, तमिलनाडु भारत का जो मेनलैंड है उसका रीजन हो गया।
है ना। और ये हो गया पम्बन आइलैंड। इस मैप में देखिए जरा, ये तमिलनाडु वाला रीजन हो गया, ठीक है। ये हो गया श्रीलंका, ठीक है, ये श्रीलंका हो गया। ये श्रीलंका का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है जिसको हम बोलते हैं तैल्या मन्नार, ठीक है। और यहाँ पर ये हो गया पम्बन आइलैंड, इसी को हम rameshwarm island भी बोलते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए इसी पम्बन आइलैंड पर, इसको हम rameshwarm island भी बोल देते हैं, पम्बन आइलैंड भी बोल देते हैं, जो रामेश्वरम है, ठीक है, जो कि भारत का, रामेश्वरम क्या है, भारत का एक तो चार धाम में से एक भी है, चार पवित्र धाम है ना हिंदू धर्म में। ऐसा माना जाता है कि भाई जिसने ये चार धाम की यात्रा कर ली उसको मोक्ष की प्राप्ति एक प्रकार से हो जाती है, है ना। तो अपने जीवन काल में किसी भी हिंदू को चार धाम जरूर जाना चाहिए, ऐसे मान्यता है। एक तो ये रामेश्वरम है, पूर्व में उड़ीसा में पुरी है, पश्चिम में द्वारका है, उत्तर में आप देखेंगे बद्रीनाथ है, ये चार प्रमुख धाम है, ठीक है, उसमें से एक ये है। और साथ ही साथ एक क्या है, एक ज्योतिर्लिंग भी है ये, है ना, ज्योतिर्लिंग भी है, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो यहाँ पर रामेश्वरम है और इसका पम्बन आइलैंड का जो सबसे दक्षिणी छोर है, यहाँ से भी क्वेश्चन आया कि सबसे दक्षिणी छोर कौन सा है, तो धनुषकोडी इसका सबसे सदर्न मोस्ट छोर है। तो रामेश्वरम धनुषकोडी यहाँ पर ही देखने को मिलता है। इसी धनुषकोडी से यहाँ पर आपको एडम्स ब्रिज या फिर राम सेतु देखने को मिलता है, जो कि तेल्य मन्नार या फिर श्रीलंका को आपस में कनेक्ट करता है। तो याद रखिएगा पम्बन आइलैंड में ही रामेश्वरम है, इसको हम रामेश्वरम द्वीप के नाम से भी जानते हैं। इसका सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट धनुषकोडी है और इसी धनुषकोडी से तैल्य मन्नार श्रीलंका का एक क्षेत्र है, यहाँ तक आपस में राम सेतु या फिर एडम्स ब्रिज है। ये सभी चीजें याद रखिएगा, ये अलग-अलग तरीके से मैंने आपको बता दी चीजें, ठीक है, याद रखना है। चलिए ठीक है, तो ये सब याद रख लीजिएगा, है ना। इसको हम क्या वो यहाँ पर क्या है, रामेश्वरम है, या ये लिख लीजिए रामेश्वरम, ठीक है, रामेश्वरम है, ठीक है। और इसके अलावा क्या पॉइंट हमने डिस्कस किया यहाँ पर, धनुषकोडी, है ना, धनुषकोडी सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट है, और एडम्स ब्रिज, एडम्स ब्रिज या फिर जिसको हम राम सेतु बोलते हैं, ठीक है, राम सेतु है, इसी धनुषकोडी से तैल्या मन्यार श्रीलंका को आपस में कनेक्ट करता है, ठीक है। तो ये सारे आइलैंड महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। ये हमने कौन से डिस्कस कर लिए बच्चों, ये हमने डिस्कस कर लिए ये बंगाल की खाड़ी के जो ये अपतटीय वाले हैं इनको, है ना। ये और भी बहुत सारे द्वीप हैं, लेकिन सारे हमें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, जो महत्वपूर्ण है उनको ही आपको पढ़ना है, ठीक है। तो कौन कौन से हो गए एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर न्यू मुरे मुरे द्वीप पढ़ा, फिर यहाँ पर हमने काल्टा गंगा सागर पढ़ा, फिर हमने व्हीलर द्वीप पढ़ा, फिर यहाँ श्री हरिकोटा पढ़ा, यहाँ पर हमने पम्बन द्वीप पढ़ा, ठीक है। इतने महत्वपूर्ण है, इतने आपको याद रखना है।
अगला है अरब सागर में स्थित महत्वपूर्ण अपतटीय द्वीप या फिर जो अरेबियन सी के हैं, इस साइड वाले जो द्वीप हैं इनको हम और डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला द्वीप है वेलिंगटन द्वीप। ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो केरल राज्य में या फिर आपको मालाबार कोस्ट में देखने को मिलेगा, है ना। हमने कल ही डिस्कस किया था केरल का जो कोस्ट है उसको हम बोलते हैं मालाबार कोस्ट। अब ऐसा भी आ सकता है कि जो द्वीप है कोस्ट से भी पूछ सकता है, जैसे यहाँ पर कोरोमंडल कोस्ट है, ठीक है, यहाँ उत्कल कोस्ट है, यहाँ आंध्रा कोस्ट है, तो ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगा के आपको पढ़ना है। तो वेलिंगटन द्वीप कहाँ पर है? तो सबसे पहली बात आपको याद रखना कि जो वेलिंगटन द्वीप है ये बेम्बनाद झील, कल के लेक्चर में ही मैंने आपको पढ़ाया है, बेम्बनाद झील है जो, है ना, जो कि एक लैगून है, और केरल के लैगून को क्या बोलते हैं? कयाल बोलते हैं। तो बेम्बनाद झील के बीचों बीच एक द्वीप है जिसको वेलिंगटन आइलैंड बोलते हैं, वेलिंगटन द्वीप बोलते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, भारतीय नौसेना का, भारतीय नौसेना का बेस स्टेशन भी है, आपको याद रखना है। यहाँ प्रतिवर्ष नौकायान प्रतियोगिता भी होती है, है ना, नौकायान, यहाँ प्रतिवर्ष नौकायान प्रतियोगिता भी होती है, ये पॉइंट भी आपको नोट डाउन करना है, ठीक है। क्या होती है? तो नौकायान प्रतियोगिता, नौकायान प्रतियोगिता का आयोजन भी यहाँ पर किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये तीन चार पॉइंट हैं जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, नोट डाउन कर लीजिएगा, है ना। इसके अलावा कोची के अंतर्गत ये आता है, मालाबार कोस्ट में, यहाँ पर महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है एलिफेंटा, है ना, ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो भैया महाराष्ट्र के अंतर्गत ये आपको देखने को मिलेगा, मुंबई के पास ही ये स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। मुंबई से आप यदि देखेंगे गेटवे ऑफ इंडिया, है ना, आपने देखा होगा ताज होटल, ताज होटल के सामने है gateway of India, gateway of India, है ना। यहां से ही लगभग 10-12 किलोमीटर, लगभग 10 किलोमीटर दूर आपको एलिफेंटा द्वीप देखने को मिलेगा, है ना, जो कि पर्यटन की दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है और गुफा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। किस लिए प्रसिद्ध है? गुफा मंदिरों के लिए, गुफा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो काफी आसानी से आप घूम सकते हैं यहाँ पर और काफी ज्यादा पर्यटन के लिए फेमस है एलिफेंटा द्वीप, जो कि महाराष्ट्र के अंतर्गत आता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला एक महत्वपूर्ण द्वीप है बूचड़ द्वीप, ये आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, बस राज्य याद कर लीजिए, अरब सागर के अंतर्गत देखने को मिलेगा। एक आपको आलियावेट आइलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है। ये कहाँ पर है? तो नर्मदा नदी के मुहाने पर, जैसे मान लीजिए ये नर्मदा नदी है, ठीक है, ये नर्मदा नदी है, तो इसके मुहाने पर जब ये समुद्र से मिलने वाली होती है तो उसके ही किनारे पर आपको ये आलियाबेट द्वीप देखने को मिलता है, आपको याद रखना है, ठीक है।
इतना याद रख लीजिएगा। कहां पर है? नर्मदा नदी के मुहाने पर गुजरात राज्य में आपको देखने को मिलता है। गुजरात के पास ही नर्मदा नदी मिलती है ना, खंबात की खाड़ी में। देखिए यहाँ जाती है इस प्रकार से, ये इस प्रकार से यहाँ पर गिरती है। एक यहाँ ताप्ती भी आती है और यहाँ पर नर्मदा आती है, ठीक है। तो ताप्ती नदी के मुहाने पर आलिया बेट है और इसका जो किनारा है या फिर यहाँ पर पेट्रोलियम उत्पादन होता है या फिर पेट्रोलियम उत्पादन के लिए ये क्षेत्र या फिर ये आइलैंड जाना जाता है, आपको याद रखना है। एक यहाँ पर खालिया बेट आइलैंड आपको देखने को मिलेगा, ये ताप्ती नदी के मुहाने पर देखने को मिलेगा। तो आलिया बेट किसके मुहाने पर? नर्मदा के मुहाने पर। खालिया बेट ताप्ती नदी के मुहाने पर, दोनों ही पेट्रोलियम उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। और एक सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, सालसेट द्वीप, ठीक है। सालसेट द्वीप की विशेषता यह है बच्चों कि इस द्वीप पर मुंबई स्थित है, जो कि भारत की आर्थिक राजधानी कही जाती है। कई बार क्वेश्चन आया है, ठीक है। और सबसे ज्यादा आबादी वाला, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी वाला ये द्वीप है। यहाँ पर देखिए ये सालसेट द्वीप है और इस पर ये मुंबई स्थित है, ठीक है, ये अरब सागर में। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये अरब सागर में बहुत ज्यादा द्वीप नहीं है, कुछ इतने ही द्वीप याद रख लेना। वेलिंगटन हो गया, एलिफेंट हो गया, आलिया वेट, खालिया वेट, इसके अलावा सालसेट, ठीक है। इतने द्वीप पढ़ लेंगे काफी है, बाकी ज्यादा आपको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये आज के वीडियो लेक्चर में बच्चों हमने क्या पढ़ा है, अपतटीय द्वीपों को हमने यहाँ पर डिस्कस किया है, ठीक है। ये इस प्रकार से यहाँ पर पहले हमने ये बंगाल की खाड़ी के डिस्कस किए, फिर हमने यहाँ पर अरब सागर के डिस्कस किए। अब अगले लेक्चर में अंडमान निकोबार को और लक्षद्वीप को हम डिस्कस करेंगे। तो इस प्रकार से हमारा द्वीप और द्वीप समूह से रिलेटेड जो टॉपिक है ये भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। काफी महत्वपूर्ण आइलैंड है जो आज हमने पढ़े हैं, प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण, वनडे एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। बार बार यहाँ से एग्जाम में हमें क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चलिए कुछ क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र कहां पर स्थित है? मल्टीपल टाइम से क्वेश्चन आया है। तो ये कहां पर है भैया? श्रीहरिकोटा में। श्रीहरिकोटा में भारत का एकमात्र उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र, इसको हम बोलते हैं सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। क्या बोलते हैं इसको हम? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, आपको याद रखना है ना। पुलिकट झील में ये देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, डीआरडीओ का इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज सेंटर कहां पर स्थित है? तो मैंने आपको बताया था व्हीलर द्वीप, जिसका वर्तमान में नाम एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है, उड़ीसा के अंतर्गत ये हमें देखने को मिलता है। तो व्हीलर द्वीप या फिर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप पर ये आपको देखने को मिलता है, आपको याद रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट है न्यू मुरे द्वीप किन देशों के मध्य में विवादित रहा है? तो भारत और बांग्लादेश के मध्य में ये विवादित रहा है, वर्तमान में ये पूर्णतः समुद्र में समाहित हो चुका है। नेक्स्ट है पेट्रोलियम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो पेट्रोलियम उत्पादन के लिए आलिया बेट प्रसिद्ध है जो कि नर्मदा नदी के मुहाने पर आपको देखने को मिलता है, और खालिया बेट एक द्वीप है जो कि ताप्ती नदी के मुहाने पर देखने को मिलता है। मुंबई किस द्वीप पर स्थित है? तो सालसेट द्वीप पर मुंबई स्थित है। सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप भी यही है, सर्वाधिक डेंस पॉपुलेटेड आइलैंड भी यही है, है ना। एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो महाराष्ट्र के अंतर्गत एलिफेंटा द्वीप देखने को मिलता है। गेटवे ऑफ इंडिया से लगभग 10 किलोमीटर दूर, 12 किलोमीटर दूर आपको देखने को मिलता है। गुफा मंदिरों के लिए जाना जाता है, पर्यटन के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। श्रीहरिकोटा द्वीप किस झील पर स्थित है? तो पुलिकट झील के अंतर्गत श्रीहरिकोटा द्वीप स्थित है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। क्लियर है? तो ये छोटा सा टॉपिक था, कोई बहुत ज्यादा टॉपिक नहीं है, बस आपको ये मुख्यतः आप 10 मुश्किल से ऐसे आइलैंड है जो आपको याद रखने हैं, है ना। बाकी आइलैंड तो बहुत सारे हैं, लेकिन सब आपको, सभी आइलैंड को आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। अगला टॉपिक महत्वपूर्ण होगा क्योंकि उसको, उसमें हम अंडमान निकोबार की मैपिंग करेंगे और अच्छे से हम उसको समझेंगे क्योंकि वो महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।